नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कि टैजलोग टैबलेट का उपयोग किन कंडिशन्स में किया जाता है टैजलोग टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और टैजलोग टैबलेट की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं और यह भी डिसकस करेंगे कि टैजलोग टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन कंडिशन्स में टैजलोग टैबलेट को ले कम करने के लिए TEJLOG tablet का उपयोग किया जाता है TEJLOG tablet blood pressure को कम करती है और दिल का दौरा पढ़ने का और लख्वा लगने के रिस्क को कम करती है क्योंकि लंबे समय तक blood pressure अधिक रहने की वजह से किड्नी फेलियर, हार्ट फेलियर, दिल का दोरा पढ़ने का और लखवा लगने का रिस्क अधिक हो जाता है। इसके अलावा लंबे समय तक ब्लड ट्रेशर अधिक रहने की वजह से आखों की ब्लड वेसल भी दैमेज हो सकती है और अंधापन भी हो सकता है। एक नोर्मल व व्यक्ति का ब्लड ट्रेशर उपर वाला 140 से ज्यादा और नीचे वाला 90 से ज्यादा है। तो हम कह सकते हैं कि उस व्यक्ति का ब्लड ट्रेशर ज्यादा है। टैजलोग एक ब्रेंड नेम है। टैजलोग टैबलेट के अंदर सॉल्ट कमपोजीशन तेलमी सातन होता है। ट प्रुपया वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम डिसकस करेंगे कि टैजलोग टैबलेट को कैसे लेना रेटमेंडेड होता है। टैजलोग टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है। और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आमतोर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर शुरुआत में टैजलोग 20 mg टैबलेट को दिन में एक बार लेने की सलाह देते हैं। लेकिन बाद में जरुरत पढ़ने पर डॉक्टर टैजलोग 40 mg टैबलेट या टैजलोग 80 mg टैबलेट को भी दिन में एक बार लेने की सलाह दे सकते हैं। टैजलोग टैबलेट की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती हैं। इसलिए आपको टैजलोग टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए। और डॉक्तर की सलाह के बिना टैजलोग टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे की टैजलोग टैबलेट की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में तैजलोग टैबलेट की वजह से कोई side effects नहीं होते हैं. लेकिन कुछ percent व्यक्तियों में तैजलोग टैबलेट की वजह से कुछ सामानने side effects हो सकते हैं. जैसे पेट में दर्थ, उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, दस्त, शरीर में ठकान वसुस्ती होना, ब्लड प्रेशर का ज्यादा कम होना, उदास महसूस करना, नींद आने में परेशानी होना, दिल की धरकन का कम होना आधी side effects टैजलोग टैबलेट की वजह से हो सकते हैं. इसके अलावा कुछ व्यक्तियों में टैजलोग टैबलेट की वजह से जुखाम और गले में खराश या infection भी हो सकता है. अब हम डिस्कस करेंगे कि टैजलोग टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, और किन conditions में टैजलोग टैबलेट को लेना रेक कम करना चाहिए, smoking नहीं करनी चाहिए, और अगर आपके शरीर का वजन ज्यादा है, तो शरीर के वजन को कम करना चाहिए, इसके अलावा blood pressure को अच्छी तरह से control में लाने के लिए आपको regular exercise करनी चाहिए, लिवर या kidney की कोई गंभीर बीमारी होने पर टैजलोग टैबलेट को लेना रेकमेंदेड नहीं होता है, इसलिए इन कंडिशन्स में डॉक्तर की सलाह के बिना तैजलोग टैबलेट को नहीं लेना चाहिए, अब हम जानेंगे कि क्या pregnant महिलाएं और स्थनपान करा रही महिलाएं तैजलोग टैबलेट को ले सकती है या नहीं, pregnant महिलाओं और स स्टनपान करा रही महीलाओं को टैजलोग टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए। और डॉक्तर की सलाह के बिना प्रेगनिंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को टैजलोग टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका टैजलोग टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं